Cricket cricket world cup 2023। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर इसके बारे में सारी जानकारी को देखेंगे, जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर विश्व कप क्रिकेट 2023 का विजेता बना और छठी बार ट्रॉफी अपने नाम किया। तो यहाँ पे जो है विनर बन गया है हम लोग का ऑस्ट्रेलिया और runner up जो है वह भारत रहा। तो ये हम लोग ध्यान रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी तरीके से संभावना है। तो यह विश्व कप क्रिकेट 2023 के बारे में सारी जानकारी को देखेंगे। यहाँ पे सबसे ज़्यादा रन कौन बनाया, सबसे ज़्यादा विकेट कौन लिया, सबसे ज़्यादा कैच कौन लिया और इसके साथ साथ अन्य और भी जानकारी जो है वो यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए हम लोग एक एक करके आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। edition की बात करते हैं तो यह तेरहवें नंबर का edition था। कहाँ हुआ? तो यह भारत यानी कि अपने इंडिया में हुआ। total team जो भाग लिए वो दस टीम जो है यहाँ पर भाग लिए। वेन्यू यानी कि आयोजन स्थल कितने कितने स्थानों पर हुआ था? तो यह दस स्थानों पर हुआ था। और total Match की बात करते हैं तो यह 48 यानी कि 48 मैच हुए, उसमें फाइनल मैच को भी मिलाया हुआ है। तो फाइनल मैच सहित यह टोटल 48 मैच खेला गया। कब से कब तक हुआ? तो यह पाँच अक्टूबर से लेकर के उन्नीस नवंबर 2023 तक हुआ। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, पाँच अक्टूबर से लेकर के उन्नीस नवंबर तक के बीच में यह खेला गया। तो ये आप लोग अच्छे तरीके से याद रखेंगे। अब बात करते हैं कि पहला मैच किसके किसके बीच खेला गया? तो पहला मैच जो खेला गया वह इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में अहमदाबाद में खेला गया था। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं थीम, थीम कौन कौन सा है यहाँ पे और साथ ही साथ मैस्कॉट, तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। देखिए जो थीम है, थीम सॉन्ग वह है दिल जश्न बोले, दिल जश्न बोले, ये है थीम। लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है थीम। तो थीम क्या है? तो it takes one day, तो यह थीम रहा cricket world cup 2023 का। It takes one day यह थीम था। और थीम सॉन्ग की बात करते हैं तो दिल जश्न बोले ये था। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अब बात करते हैं हम लोग मैस्कॉट के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मैस्कॉट। तो यहाँ पे है ब्लेज और टोंक, ये दो है मैस्कट। तो ब्लेज कौन है? तो ब्लेज है फीमेल बॉलिंग मैस्कट। तो ये फीमेल बॉलिंग मैस्कट को ब्लेज कहा गया और टोंक जो है वह मेल बैटिंग मैस्कट। तो बैटिंग मैस्कट जो था वह मेल बैटिंग मैस्कट था, वह उसका नाम है टोंक, और फीमेल बॉलिंग मैस्कट का नाम है ब्लेज। तो ये दोनों नामों का आप लोगों को ध्यान रखना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये आप लोग दोनों को अच्छी तरीके से याद रखेंगे। अब बात करते हैं फाइनल मैच से पहले भारतीय एयरफोर्स के सूर्य किरण टीम द्वारा एयर सैल्यूट दिया गया। तो फाइनल मैच से पहले भारत का जो है इंडियन एयरफोर्स है उसका एक टीम है सूर्य किरण, उन्होंने एयर सैल्यूट दिया, ये भी आप लोग याद रखेंगे। साथ साथ अगर बात करते हैं आगे में तो देखते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री भी फाइनल मैच देखने पहुंचे। तो ये आप लोग ध्यान रखें कि माननीय नरेंद्र मोदी जो कि भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं और साथ साथ ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री जो हैं वो भी फाइनल मैच को देखने के लिए अहमदाबाद आए हुए थे, आप लोगों को याद रखना है। अब देखते हैं यहाँ पे फाइनल मैच के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो है फाइनल मैच के बारे में बात करते हैं।
तो यह कब खेला गया? तो यह 19 नवंबर को खेला गया। कहाँ खेला गया? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में खेला गया फाइनल मैच। कौन कौन सी टीमों के बीच में? तो ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, जहाँ पर टॉस जीता ऑस्ट्रेलिया ने और पहले गेंदबाजी चुना है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। भारत जो है पहले बल्लेबाजी करते हुए 240 रन बनाए 50 ओवर में 10 विकेट खो करके। वहीं पर ऑस्ट्रेलिया जो है दो सौ इकचालीस run, two forty one run चार विकेट पर तैंतालीस ओवर में बना करके विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीत लिया। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि भारत जो है पहले बल्लेबाजी करते हुए 240 रन बनाए थे, बाद में ऑस्ट्रेलिया दो सौ इकचालीस रन बना करके यह मैच को जीत लिया, फाइनल मैच को, और सिक्स टाइम वर्ल्ड कप विजेता रहा। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि विनर जो है वह ऑस्ट्रेलिया रहा और runner up जो है अपना इंडिया रहा। तो ये हमें ध्यान रखना है। अब हम लोग देखते हैं आगे में, तो फाइनल मैच के प्लेयर ऑफ द मैच कौन रहे? तो प्लेयर ऑफ द मैच रहे फाइनल के ट्रेविस हेड, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, फाइनल मैच के प्लेयर ऑफ द मैच रहे ट्रेविस हेड। अब हम लोग देखते हैं स्टेट्स यानी कि कुछ आंकड़ों के बारे में, जहां से क्वेश्चन पूछे जाने की वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यानी कि संभावना बहुत ज़्यादा है। तो देखते हैं एक एक करके सारी चीज़ों को। सबसे ज़्यादा रन कौन बनाया इस cricket world cup में? तो वह बनाया विराट कोहली, जो कि इंडिया के खिलाड़ी हैं। टोटल सात सौ पैंसठ रन बनाए और ग्यारह मैच में यानी कि ग्यारह इनिंग्स में, इलेवन इनिंग्स में सी सेवन सिक्सटी फाइव रन बनाए विराट कोहली, सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले। सबसे ज़्यादा विकेट कौन लिए? तो सबसे ज़्यादा विकेट लिए मोहम्मद शमी, जो कि भारत के ही हैं, चौबीस विकेट लिए सात मैच में। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, ये दोनों तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ही। इसके अलावा भी हम लोग आगे देखते हैं सबसे सबसे पहला शतक कौन बनाया? तो सबसे पहला शतक बनाया डेवोन कॉनवे, जो कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं। डेवोन कॉनवे के द्वारा पहला शतक लगाया गया इस वर्ल्ड कप में। सर्वाधिक शतक की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा शतक कौन बनाया? तो सबसे ज़्यादा शतक बनाया क्विंटन डिकॉक, जो कि साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं, और इन्होंने टोटल चार शतक लगाए इस विश्व कप में। तो ये भी आप लोग याद रखना है। इसके अलावा मैं बात करते हैं आगे में, तो सर्वाधिक उच्च स्कोर मतलब व्यक्तिगत सबसे ज़्यादा स्कोर कौन बनाया? तो वो बनाया ग्लेन मैक्सवेल, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। टोटल 201 रन बनाया था एक इनिंग में, यानी कि 201 रन, दोहरा शतक बनाए थे ग्लेन मैक्सवेल, जो कि ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ी हैं। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। सबसे तेज शतक कौन बनाया? तो ये भी आप लोग याद रखेंगे गेल, ग्लेन मैक्सवेल, जो कि 40 गेंद में बनाया और नीदरलैंड के खिलाफ यह 40 गेंदों में शतक बनाया सबसे तेज शतक। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। सबसे लंबा छक्का कौन लगाया इस cricket world cup में? तो डेरिल मिचेल लगाया, जो कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं। और इन्होंने कितना मारा लंबा? तो ये 107 मीटर की, यानी कि 107 मीटर सबसे लंबा छक्का लगाया डेरिल मिचेल ने। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं आगे में सर्वाधिक छक्का, यानी कि cricket world cup में सबसे ज़्यादा छक्के कौन लगाए? तो वह रोहित शर्मा लगाए, जो कि भारत के हैं। टोटल 31 छक्के, 31 सिक्स लगाए रोहित शर्मा ने। सर्वाधिक छक्के की बात करें तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सर्वाधिक चौके कौन लगाए? तो सर्वाधिक चौके लगाए विराट कोहली, जो कि अड़सठ चौके लगाए। तो ये भी हम लोग ध्यान रखेंगे।
सर्वाधिक अर्धशतक किसने लगाया? तो सर्वाधिक अर्धशतक बनाया विराट कोहली ने, जो कि छः अर्धशतक यानी कि सिक्स अर्धशतक लगाए विराट कोहली ने। तो ये आप लोग इसको भी ध्यान रखेंगे, इस तीनों को भी। इसके बाद हम लोग और देखते हैं, इस cricket world cup में सबसे ज़्यादा और सबसे सबसे सारी चीज़ों को देख लिए हैं, लेकिन अब देखते हैं कि टोटल सिक्स कितने लगे। तो सबसे यहाँ पर देख रहे हैं कि सिक्स लगा है वह सिक्स फोर्टी फोर यानी कि छः सौ चौवालीस सिक्स लगे हैं टोटल इस टूर्नामेंट में। और टोटल चौकों की बात करते हैं तो यह लगा है दो हज़ार दो सौ उनचालीस चौके यानी two thousand two hundred thirty nine fours लगे हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि टोटल सिक्स और टोटल फोर्स के बारे में अगर आपसे कहीं पर पूछा जाए या तो फिर आप लोग ध्यान रखेंगे। तो सिक्सेस जो लगे टोटल वह सिक्स फोर्टी फोर सिक्सेस और टोटल फोर्स लगे हैं two thousand two hundred thirty nine six nine fours. Best bowling की बात करते हैं तो सबसे अच्छी बॉलिंग किसने की? तो ये किए हैं मोहम्मद शमी ने, जो कि संतावन रन दे करके सात विकेट लिए थे और यह न्यूजीलैंड के खिलाफ लिए हैं। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे कि सबसे अच्छा बॉलिंग जो किए वह मोहम्मद शमी, जो कि भारत के हैं, इन्होंने सत्तावन रन दे करके सात विकेट लिए थे न्यूजीलैंड के खिलाफ। अब हम लोग आगे और देखते हैं सबसे ज़्यादा मेडन ओवर कौन डाला है? तो सबसे ज़्यादा मेडन ओवर जो डाले हुआ है भारत के जसप्रीत बुमराह, जो कि नौ ओवर यानी कि नाइन ओवर ऐसे रहे जो कि मेडन रहे। तो यह जसप्रीत बुमराह के द्वारा डाला गया था, जो कि इंडिया के हैं। इसके अलावा मैं बात करते हैं आगे तो सबसे सफल विकेट कीपर, तो यहाँ पे विकेट कीपर की बात करते हैं तो सबसे सफल विकेट कीपर रहे क्विंटन डिकॉक, जो कि टोटल बीस शिकार किए, उसमें से कैच और स्टंपिंग दोनों मिला करके टोटल बीस शिकार किए। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, सबसे सफल विकेट कीपर रहे क्विंटन डिकॉक, जो कि साउथ अफ्रीका के हैं और टोटल बीस शिकार किए। आगे देखते हैं सर्वाधिक आउटफील्ड कैच, मतलब आउटफील्ड कैच में मतलब खेल के दौरान सबसे ज़्यादा कैच कौन लिए? तो ये लिए डेरिल मिचेल, जो कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं, टोटल ग्यारह कैच लिए हैं। तो सर्वाधिक आउटफील्ड कैच लिए हैं डेरिल मिचेल, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब इंपॉर्टेंट वेरी वेरी यह है कि प्लेयर ऑफ द सीरीज, यानी कि इस टूर्नामेंट में ये जो सीरीज चला cricket world cup, उसमें प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहे? तो ये रहे विराट कोहली, जो कि इंडिया के हैं। ये आप लोगों को याद रखना, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो विराट कोहली जो रहे वह प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे, लेकिन ट्रेविस हेड जो थे वह फाइनल मैच के main player of the match थे। ये भी आप लोगों को दोनों को याद रखना है। अब बात करते हैं प्राइज मनी की बात करते हैं तो यहाँ पे प्राइज क्या क्या दिया गया, तो प्राइज मनी में विनर जो रहा उसको चार मिलियन यूएस डॉलर साथ साथ ट्रॉफी मिला। तो चार मिलियन यूएस डॉलर मिल गया ऑस्ट्रेलिया टीम को, जो कि विनर है, और runner up जो रहे इंडिया उसको मिला दो मिलियन यूएस डॉलर। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। विनर को मिल गया चार million US dollar plus trophy और runner up को जो मिला हुआ टू मिलियन यूएस डॉलर। इसके अलावा में जो सेमीफाइनल में जो प्रवेश करने वाले और जो दो टीम थी, उन दोनों टीमों को भी प्राइज मनी मिला है। उन लोगों को भी कुछ ना कुछ यहाँ पर प्राइज मनी दिया गया है। तो ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। अब हम लोग अन्य तथ्यों को देखते हैं। तो फर्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप जो हुआ था वह 1975 में हुआ था, इंग्लैंड में हुआ था। ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। 1975 में पहली बार first time cricket world cup खेला गया था। तो ये आप लोग ऐसे ध्यान रख सकते हैं। अब हम लोग आगे देखते हैं, सर्वाधिक बार क्रिकेट विश्व कप विजेता कौन बना है? तो सर्वाधिक बार बना है ऑस्ट्रेलिया, जो कि छः बार बना है, यानी कि सिक्स टाइम ऑस्ट्रेलिया विश्व कप क्रिकेट को जीता है, विश्व कप क्रिकेट को जीता है। कौन सा देश? तो यह ऑस्ट्रेलिया। यहाँ से अभी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ होगा? तो नेक्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा 2027 में। यह कहाँ होगा? साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया, इन तीन देशों में होगा यह नेक्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप 2027 में, 2027 में होगा ये next, next cricket world cup होगा। ये भी आप लोग याद रखेंगे। और यहाँ पर 14 टीमों को खिलाया जाएगा। तो ये भी यहाँ पे घोषणा किया गया है कि टोटल 14 टीम्स होंगे, जो कि अगला जो है 2027 में वर्ल्ड कप होगा वहाँ पर खेला जाएगा। इस प्रकार से तो इस प्रकार से आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया जितने भी सारी चीज़ें थी जहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना थी वो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो यहाँ पे जो स्टेट्स है यानी कि आंकड़ा जो है उनको सारे के सारे ध्यान रखना है आप लोगों को। तो प्लेयर ऑफ द मैच जो है फाइनल मैच के रहे थे ट्रेविस हेड, ये भी याद रखेंगे। सबसे ज़्यादा रन बनाए विराट कोहली, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। सबसे ज़्यादा विकेट ये मोहम्मद शमी, ये भी ध्यान रखेंगे। इसके अलावा में है जहाँ पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछने की संभावना है तो वह है कि सर्वाधिक चौके कौन लगाए, सर्वाधिक छक्के कौन लगाए, ये ध्यान रखना, रखना है आप लोगों को। और यहाँ पर जो है प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहा तो विराट कोहली रहा, ये भी आप लोगों को याद कर लेना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया जो भी चीज़ें यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना तो मैंने आप लोगों को बता दी। अब यहाँ पे एक चीज़ और है कि यहाँ पे थीम सॉन्ग और थीम क्या था, साथ ही साथ मैस्कॉट कौन है, इसको भी ध्यान रख सकते हैं, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि विनर जो रहा वो ऑस्ट्रेलिया रहा और runner up जो रहे वह इंडिया रहा। तो ये आप लोग याद रखेंगे विश्व कप क्रिकेट 2023 से रिलेटेड। तो आप लोगों के करंट अफेयर्स से भी है और ऐसे भी आप लोगों को याद रखना है।